Defamation का और मुझसे मांगे हैं 20 करोड़ रुपए। पब्लिक अपॉलोजी करूँ, माफ़ी मांगूं और तीसरा उन्हें 20 करोड़ रुपए दूँ। मैंने तो अपना लीगल नोटिस उनको वापस भेज दिया अपना।
Hello spectators welcome back to our channel I hope you all are doing good तो गाइस आज की सारी अपडेट जो हैं वो sheru classic से आती हैं। और गाइस मुझे लगता है इस बार sheru classic एक अल्टीमेट शो होने वाला है, क्योंकि बेस्ट से बेस्ट एथलीट जो हैं इस बार इस शो में कम्पीट करने वाले हैं। जैसे कि हमारी रिसेंट शॉर्ट्स में आप सबने देखा होगा कि हमारे जितने भी एथलीट हैं, चाहे मेंस फिजिक के हों क्लासिक फिजिक के हों, या फिर ओपन या फिर जिस मर्जी कैटेगरी के they all are working very hard so guys let's start today's video तो गाइस सबसे पहले आते हैं दीपक नंदा, या फिर कह लो इंडियन रॉक दीपक भाई हमें बहुत ही एंथुजियास्टिक दिखते हैं, क्योंकि बेस्ट पार्ट ये है कि ये अपनी पूरी जर्नी शेयर कर रहे हैं। एक दिन में तीन से चार रील्स शेयर करते हैं और हमें अपनी प्रोग्रेस की हार्ड वर्किंग की और एंथुजियाज्म की अपडेट देते हैं। इनकी फिजिक की बात करूँ तो बहुत ही मसल मास गेन किया है इस बार। लिटरली गाइस इन्होंने he is looking like a great metal monster and guys इस बार डेफिनेटली ये काफ़ी अच्छी टक्कर देने वाले हैं अपने फेलो कॉम्पिटिटर्स को and we wish him all the best for his next show जो कि होने वाला है sheru classic pro show. So guys दूसरे नंबर पे आते हैं Raja Ajit. You know guys posing करते हुए अगर कोई इंसान स्वेट से भरा हुआ हो तो person look damn hot and the same Raja is doing. Physique की बात करूं तो बहुत अच्छे दिख रहे हैं, आप सब देख सकते हैं his biceps, his triceps, his traps, upper back and shoulder to waist ratio are just wow. I think इससे ज़्यादा मैं क्या ही बोल सकता हूँ। इसी के साथ इनको भी मैं अपनी तरफ से बेस्ट विशेस देता हूँ इन, इनके अपकमिंग शो के लिए। सो गाइस उसके बाद आते हैं हमारे खुराई अप्पा। आई होप गाइस मैं इनका नाम सही से ले रहा हूँ। रिसेंटली इन्होंने एनपीसी मणिपुर में बॉडी बिल्डिंग कैटेगरी में ओवरऑल टाइटल विन किया था। और गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लेग्स वर्कआउट करते दिख रहे हैं और उनकी लेग्स काफ़ी फर्निश दिख रही हैं। तो गाइस हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं इनसे भी कि ये अपकमिंग शो sheru classic में कम्पीट करें। तो इनको भी हमारी तरफ से बेस्ट विशेज़ हैं इनके नेक्स्ट शो जो कि sheru classic हो सकता है। सो गाइस हमारे नेक्स्ट एथलीट हैं प्रदीप वर्मा। इनकी बात करूं तो ये एक एमेच्योर एथलीट हैं अभी, लेकिन स्टिल अभी रिसेंटली जो एनपीसी नेशनल्स चंडीगढ़ में हुआ था उस कंपटीशन में इन्होंने गोल्ड लाया अपनी कैटेगरी में। तो गाइस इनकी बात करूं तो ये एक न्यू एथलीट है, लेकिन बहुत अच्छी फिजिक है इनके पास। और गाइस ये भी अपकमिंग शो sheru classic में कम्पीट करने वाले हैं। तो गाइस देखते हैं ये इस बार sheru classic में कैसे परफॉर्म करते हैं। इनको भी हमारी तरफ से बेस्ट विशेज। सो गाइस अब बात करते हैं बिलाल अली की। गाइस लाइक ऑलवेज बॉडी काफ़ी परफेक्ट दिख रही है इनकी, बट जैसे कि हमें जैसे कि हमने देखा था पिट्सबर्ग प्रो में बिलाल अली की प्लेसिंग फिफ्थ थी और इसका रीज़न भी उन्होंने दिया था। लेकिन क्या लगता है sheru classic में इन्हें क्या प्लेसिंग मिलेगी? क्या ये कहीं बाकी एथलीट पे हावी ना हो जाएं? बाकी देखते हैं गाइस कैसा परफॉर्म करते हैं। We wish him all the best. हमारे नेक्स्ट एथलीट हैं भुवन।
गाइस भुवन की तरफ से भी कंफर्मेशन आ गई है, ये इंडिया शो में कम्पीट करने वाले हैं। एंड गाइस इनकी फिजिक की बात करूं, he is also looking very perfect, but in Toronto pro show he secure third placing. क्या गाइस आपको लगता है कि जैसे कि टोरंटो प्रो में इन्होंने अपनी बेस्ट फिजिक लेकर के आए थे, sheru classic में भी वो अपना बेस्ट दे पाएंगे? तो गाइस इनका डायरेक्ट कंपटीशन बताया जाता है बिलाल अली के साथ। गाइस दोनों का कंपैरिजन करें तो दोनों ही परफेक्ट दिखते हैं, लेकिन बिलाल, बिलाल अली पिट्सबर्ग में टॉप थ्री में नहीं थे, वहीं भुवन टोरंटो प्रो शो में थर्ड प्लेसिंग सिक्योर करके लाए थे अपने लिए। तो गाइस वैसे तो बात इन दोनों की हो रही है, लेकिन एक और कॉम्पिटिटर हैं I F B B pro Rahul Rajput. तो गाइस वो भी काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं इस बार प्रेप में, वो काफ़ी अच्छी टक्कर देने वाले हैं इन दोनों को। तो गाइस कोई कुछ नहीं कह सकता इस बार कौन क्वालिफाई करेगा ओलंपिया के लिए इंडिया प्रो शो से। तो इसके लिए गाइस हमें नेक्स्ट वीक तक का इंतज़ार करना पड़ेगा एंड तीनों को हमारी तरफ से बेस्ट विशेस। सो गाइस एक और अपडेट आ रही है tarun gill की तरफ से। Manish Gandhi has send legal notice to tarun gill regarding defamation and seeking compensation of 20 crores. Guys such a big amount actually. चलो देखते हैं तरुण भाई क्या बोल रहे हैं इस लीगल नोटिस के बारे में।
सो मनीष गांधी पाजी, which means I H F F ने मेरे को लीगल नोटिस भेजा है defamation का और मुझसे मांगे हैं 20 करोड़ रुपए कि भाई मैंने एक वीडियो बनाया उनका जिसमें मैंने उनका एस्टिमेशन दिया उनके बिजनेस मॉडल का कि वो 48 करोड़ रुपी साल के कमा रहे हैं। उनका कहना यह है कि भाई उस वीडियो से उनको बहुत लॉस हुआ है, उनकी रेपुटेशन ख़राब हो गई है, उनके बिजनेस को सफ़र हुआ है। तो वो मुझसे तीन चीज़ें चाह रहे हैं। ए, कि मैं वो वीडियो डिलीट कर दूँ, दूसरा पब्लिक अपॉलोजी करूँ, माफ़ी मांगूँ, और तीसरा उन्हें 20 करोड़ रुपए दूँ। मैंने तो अपना लीगल नोटिस उनको वापस भेज दिया, अपना जवाब। पीछे उन्हें लगता है कि वो ऐसे मुझे लीगल नोटिस भेज भेज के मेरे को एथलीट की वॉइस को चुप करा देंगे और मैं चुप हो जाऊंगा। नहीं, I fight for fucking all the athletes. हाँ, रहा सवाल आप मेरे जवाब का, तो सुन लो, कान खोल के सुन लो। पहली बात, वीडियो डिलीशन नहीं होगी बिकॉज वो एक एस्टिमेशन था। आपके पास अगर एक्चुअल फिगर्स हैं आप मुझे दिखा दो, प्रूव मी रॉन्ग। मैं तो वही कह रहा हूँ, I am just asking you. अगर आपको लगता है 48 करोड़ का आपका प्रॉफिट नहीं है तो आप पब्लिक डोमेन में असली नंबर्स दिखा दो, वीडियो डिलीट करने की क्या ज़रूरत है। दूसरा, पब्लिक अपॉलोजी, अपॉलोजी तो आपको मांगनी चाहिए गांधी साहब, बिकॉज आप एथलीट से इतना पैसा ले रहे हो, कुछ तो प्राइज मनी दो। और रहा सवाल 20 करोड़ का, यहाँ भी आपने पैसों की बात कर दी यार, कुछ तो एथलीट्स के बारे में सोचो, कुछ तो सोचो।
So guys this is all for today. So guys end में मैं यही कहूँगा कि sheru classic में कम्पीट करना तो बहुत ही मुश्किल है, लेकिन उसी के साथ शो को जज करना और भी मुश्किल होगा, क्योंकि सब प्रो हैं, सब, सब बेस्ट दिखते हैं एंड सब बहुत परफेक्ट फिजिक लेकर के आएंगे। So guys let's see what will happen in this show. So guys this is all for today. We wish all athlete best of luck for sheru classic. Guys body building updates के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें and show some love. For more update stay tuned. Thank you so much for watching my video.